आज का जो हमारा वीडियो है वो है adjustable cutter पे या फिर आप इसको बोल सकते हैं wood hole cutter ये मैंने लिया है snap deal से ये machine उज ओती है wood में hole करने के लिए हलिए मैंने wood में hole किये हैं ये आप देख सकते हैं 2 hole किये हैं में ने किए 30-40 second में शॉयद मेने ज़्यादा time बोल दियाओ but visor 45 से भी तो आज मैं आपको बताऊँजा कि इस machine में वड में कैसे roll कर सकते हैं कितनी अम तक्क्रक्राइब कर सकते हैं और हाँ अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए बगल में जो बैल आइकन इसको दबा दीजिए ताकि इंट्रस्टिंग वीडियो आप तक आ सके तो चलिए ब्रह टाइम वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो ये है हमारा फाइनल यूनिट डिल बिट किट ये होता है डोनट और ये होता है हैक्स की मैं इन सबको बाहर निकाल लेता हूँ गाइस इससे वुट के अंदर बहुत अच्छे तच्छे दुआता है बहुत कम टाइम में और अगर आप वुट सौ कटर लेने की सोच रहें तो एक बाद इस डिल बिट किट को यूज करिए उसके बाद सिर्ए आप वुट कंटर आप बहुत करने में बहुत मदद करती है इसके बाद यह है हमारी drill bit और यह है measure bar देखिए measure bar को जरा में आपको थोड़ा सा focus करके दिखाता हूँ आप clearly देख सकें इसमें है 60-80-100-120 सेम यहां भी है 60-80-100-120 इसमें जो maximum hole है वो आप 120 mm तक कर सकते हैं और minimum hole जो है वो आप 25 mm तक कर सकते हैं दिख रहा है minimum hole आपका 25 mm तक का होगा और maximum आपका होगा 120 mm और जो drill की thickness है वो है 50 mm जो wood saw cutter होता है या फिर hole saw cutter होता है उसका एक disadvantage होता है कि उनके जो sizes होती है वो predefined होती है for example 39 mm, 43 mm, 45 mm अगर मुझे 45.5 mm काटना हो तो मुझे इस kit का use करना पड़ेगा मैं उससे नहीं काट सकता क्योंकि उसका size तो 45 mm predefined है मैं 5.5 mm कहां से लगगा तो इसको हम adjust करके 45.5 तक काट सकते हैं अब इसको कैसे खोलते हैं यह मैं आपको बताता हूँ यह hex किये, सबसे पहले मैं यह drill bit आपको खोल के दिखाता हूँ इससे यह थोड़ा सा नया है तो पूरा का पूरा tight है यह देखिए, यह मैं इसको खोलता हूँ यह drill bit आप चाहे तो इससे बड़ी bit भी लगा सकते हैं यह जो है, यह drill bit holder होल्डर है यह सेम रहता है, यह जो है outer bit holder और inner bit holder इसको हम आगे पिछे कर सकते हैं यह उपर से, देखिए, आपको दो दिख रहे हैं यहां सेम इनको खोल के कर सकते हैं अभी वैसे थोड़ी नई मशीन है, तो हल किसी tight है यह मैंने इसको खोला, अब मैं इसको आगे पिछे कर सकता हूँ यह देखिए, 120 mm तक यह drill कर सकता है इसको भी मैं आपको जरह लगा के दिखाता हूँ, तो आपको clear होगा और फिर मैं आपको एक wood में छेद करके भी दिखाऊँगा कि कितनी आसानी से wood के अंदर यह खोल करती है और हाँ guys, अगर आपको यह blade चेंज करना हो, तो यह blade भी चेंज हो जाती है यह किसी भी tools की shop पे मिल जाएगी, इसको भी आप खोल के चेंज कर सकते हैं देखे, यह मैंने इसको यहाँ से खोला, यह खोला और यह अगर blade जब आपकी घिस जाएगी, तो आप इसको चेंज कर सकते हैं बहुत easily available है, इस blade की जो cost है, वो 30 to 40 रुपीज आती है यह देखे, यह मैंने blade खोल लिए, जब इसका sharpness खतम हो जाएगा, तब आप इसको चेंज कर सकते हैं तो आपने देखा, कितना अच्छा है इसका adjustable option अब मुझे जो hole करना है, वो करना है 45.5 mm का, तो अब मैं इसको set करूँगा 45.5 mm में और अच्छे से इसको fit कर लूँगा, फिर हम करते है wood के अंदर hole अब मैं इसको कर लेता हूँ drill machine में fit, और यह जो bit है, यह 10 mm के चक में लग जाती है इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है, कि आपको 13 mm का चक साइज चाहिए या क्या है यह बनी ऐसी है, कि आप इसको 10 mm के चक में लगा सकते है तो गाइस मैंने इसको drill machine में fit कर लिया है, अब चलके करते हैं हम hole तो मैं आपको बताओंगा, फिर से इस wood में hole करके, मैंने इसको set के 45.5 mm में मैं आपको एक बात बता दूँ, जब भी आप इस kit का इस्तमाल करें, आखों पे प्लीज गॉगल लगा लें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है और प्लीज केरफुली काम करें तो आपने देखा, कितना बढ़ियां यह ड्रिल हो चुका है, मैं आपको खोल के लिकाता हूँ इस ड्रिल में टोटल टाइम लगा है, वो लगा है 10-12 सेकंड्स कितना अच्छा, इसमें होल हुआ है, यह मैंने किया 45.5 एक्चुली यह भोसे वाला MDF है, इसलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगा है, मंगर अगर अगर आप प्लाई यूज करेंगे, तो इसमें और जल्दी छेद होगा मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको मशीन स्क्रेट कोई भी इंफर्मेशन या कोई क्योरी हो, तो आप मुझे मेल या फिर कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं, अभी तब के लिए इतना है, stay safe and keep watching